Hello friends, welcome to Manan classes. Upon discuss कर रहे थे क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर फोर्टीन statistics के बारे में, जिसकी एक्सरसाइज फोर्टीन वन चल रही थी और अपन क्वेश्चन इंट्रोडक्शन और क्वेश्चन थ्री तक डिस्कस कर लिए थे। इस वीडियो में देखिए question number four. Question number four start करने से पहले फर्स्ट क्वेश्चन में अपनी थोड़ी मिस्टेक हो गई थी कैलकुलेशन के अंदर, क्योंकि वहां पे जो आंसर आ रहा था वो one point one eight point one आ रहा था। ठीक है, वो क्यों आ रहा था? क्योंकि अपन ट्वेल्व और फोर्टीन का जो क्लास मार्क्स वो ट्वेल्व ही ले लिया था। इसकी जगह आपको क्या करना है, क्योंकि इसका आप एड करके टू से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, थर्टीन। इस थर्टीन को मैं थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा तो वैल्यू आएगी थर्टी नाइन, और इसकी जगह कितनी आई थी आपकी थर्टी सिक्स ले लिया था मैंने, है ना। तो ये ध्यान से रखना है। तो आप इनको सबको कैलकुलेट करोगे तो वन सिक्सटी टू, क्योंकि वहां पे कितना वन फिफ्टी नाइन आया था, और इसको आप डिवाइड करोगे ट्वेंटी से तो आपका जो आंसर आएगा वो आ जाएगा एट पॉइंट वन के इक्वल। ठीक है ना, ये ध्यान रखना, ये आप कर लेना। ठीक है, कैलकुलेशन आप कर सकते हो, मेथड आपको समझ में आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फोर को देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर में thirty women were examined in the hospital by a doctor and the number of heartbeat per minute were the record and summarize at the follow. कि थर्टी वुमेन है वो एक हॉस्पिटल डॉक्टर के पास में अपने हार्ट बीट रिकॉर्डेड कर रहे हैं। ठीक है, find the mean heart beat per minute. आपको क्या निकालनी है, हार्ट बीट का मीन फाइंड आउट करनी है। These women choosing a suitable method. आपको सुटेबल मेथड का यूज करके इसकी हार्ट बीट का मीन फाइंड आउट करना है। तो देखो, सबसे पहले टोटल वुमेन कितनी है आपकी, थर्टी है, तो ये आ जाएगा आपका sigma F equal to thirty. इनको तो ऐड नहीं करना पड़ा, कोई दिक्कत नहीं है। ये एफ की वैल्यू आ गई, ये आपकी इंटरवल है। इंटरवल को सबसे पहले क्लास मार्क्स में चेंज करता हूं मैं, इसको रिप्रेजेंट करेंगे एक्स से। इस एक्स की वैल्यू क्या आएगी, इन दोनों को ऐड कीजिए और ऐड करके मैं टू से क्या कर दूंगा, डिवाइड कर दूंगा। तो मैं इन दोनों को ऐड करूं तो दोनों को ऐड करने के बाद जो वैल्यू आएगी वो आ जाएगी सिक्स थर्टी, ये आ जाएगी, ठीक है ना, थ्री और ट्वेल्व और एक थर्टीन। टू से डिवाइड कर दीजिए, टू से मैं डिवाइड करूंगा तो ये आ जाएगा सिक्सटी सिक्स पॉइंट फाइव। कितना आएगा, सिक्सटी सिक्स पॉइंट फाइव। इसमें आप हाफ और यही आएगा ना, ठीक है, ये आएगा। देखो कितनी वैल्यू आ गई, सिक्सटी सिक्स पॉइंट फाइव। फिर इन दोनों के बीच की वैल्यू उनहत्तर और एक ये आ जाएगा, है ना, तो ये वैल्यू आ जाएगी सिक्सटी नाइन पॉइंट फाइव। बीच की वैल्यू फाइंड आउट करनी है आपको, ठीक है। ये बीच की आ गई। इनके बीच की बात करूं तो सेवेंटी टू, तो सेवेंटी टू पॉइंट फाइव, ठीक है। देखो इनके अंदर आप थ्री थ्री ऐड करते जाओ, इसमें आप थ्री ऐड किया तो यह आ जाएगा, इसमें आप थ्री ऐड करोगे तो सेवेंटी फाइव पॉइंट फाइव, इसमें आप थ्री ऐड करोगे तो सेवेंटी एट पॉइंट फाइव, इसमें आप थ्री ऐड करोगे तो एट्टी वन पॉइंट फाइव, इसमें आप थ्री ऐड करोगे तो एट्टी फोर पॉइंट फाइव, ठीक है। या फिर इन दोनों को ऐड कर, क्योंकि इनका जो डिफरेंस है वो सेम आना चाहिए, तभी तभी आपका जो ऐड कर रहा हूं मैं इक्वल वैल्यू, ठीक है। देखो इन दोनों का जो डिफरेंस आएगा वो कितना, नाइन और वन सिक्सटी, तो कितना आएगा एट और ये थ्री एट और ये आपका फोर और ये five, eighty four point five आ रहा है, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब इतनी वैल्यू आने के बाद में इन दोनों का आपको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो अपन कौन सा मेथड यूज कर लेंगे, डायरेक्ट मेथड। लेकिन देखो इससे थोड़ा आप नॉर्मल भी कर सकते हो। नॉर्मल कैसे करो, देखो ये क्लास मार्क्स का फॉर्मूला आपको बताया हुआ है, आप अप्लाई कर सकते हो। नॉर्मल करने के लिए आप एज्यूम मीन मेथड अप्लाई करो। तो एज्यूम मीन अपन यहाँ पे लेट कर लेंगे कितनी वैल्यू, ए की वैल्यू कितनी, ये बीच वाली मान लेता हूं मैं, कितनी है सेवेंटी फाइव पॉइंट फाइव आपकी वैल्यू आ जाएगी। तो इसके बाद में अपन वैल्यू निकालेंगे किसकी, डी की वैल्यू, और डी की वैल्यू कितनी होगी, एक्स में से इस वैल्यू को माइनस कर दीजिए सेवेंटी फाइव पॉइंट फाइव। Introduction आप देखिए, इंट्रोडक्शन आपका हो जाएगा तो इन क्वेश्चन के अंदर कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक बड़ा क्वेश्चन आता है यहां से, ये लीजिए, ठीक है। इसमें से इसको इस वैल्यू को माइनस करूं तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, और फाइव में से फिफ्टीन में से ये नाइन, और ये वैल्यू आपकी, ठीक है, नाइन आ जाएगा, ठीक है। माइनस करते ही आपकी जो वैल्यू है वो नाइन आ जाएगी। फिर इसको इसमें से माइनस करो सिक्स आ जाएगा, माइनस का आ रहा है तो ये माइनस का सिक्स, इसमें इसको माइनस करो तो माइनस थ्री आ जाएगा, इसमें करो जीरो आ गया, इसमें से करो प्लस थ्री आ जाएगा, इसमें से करो सिक्स आ जाएगा, और इसमें से करो नाइन आ जाएगा। ये वैल्यू किसकी आ गई, डी की आ जाएगी। अब आप डायरेक्ट इन दोनों को मल्टीप्लाई करके डायरेक्ट फाइंड आउट कर सकते हो, या फिर आप स्टेट डेविएशन मेथड अप्लाई करो तो इस डी को डिवाइड कर दीजिए इनके डिफरेंस से, थ्री से डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। चलो मैं कर देता हूं, या आप डायरेक्ट ही कर लो ना, छोड़ो। देखो मैं डायरेक्ट करूं तो इसका और इसका मल्टीप्लाई कितना, यानी मुझे एफ डी चाहिए, तो इनका मैं मल्टीप्लाई करूं तो देखो वैल्यू कितनी आएगी आपकी, इसका और इसका मल्टीप्लाई कितना, माइनस का एटीन, इसका और इसका मल्टीप्लाई कितना, माइनस का ट्वेंटी फोर, इसका और इसका मल्टीप्लाई कितना, माइनस का नाइन, इसका और इसका मल्टीप्लाई कितना, जीरो, और इन दोनों का मल्टीप्लाई ट्वेंटी वन, इसका और इसका मल्टीप्लाई आपका ट्वेंटी फोर, इसका और इसका मल्टीप्लाई आपका एटीन, ये आ जाएगा। अब देखो इस वैल्यू और इस वैल्यू सेम है तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगी माइनस करते। ट्वेंटी वन में से नाइन को आप माइनस करोगे तो कितना, सिग्मा एफ डी की वैल्यू आ जाएगी, ट्वेंटी वन में से माइनस करो इसको तो वैल्यू आ जाएगी आपकी ट्वेल्व, कितनी आएगी ट्वेल्व, ठीक है, ट्वेल्व आ जाएगी। अब मुझे मीन फाइंड आउट करना है तो x bar equal to step assume mean method apply कर रहे हैं तो a plus sigma F D upon में सिग्मा एफ, ठीक है। ए की वैल्यू कितनी है seventy five point five plus twelve upon में ये वैल्यू आपकी थर्टी, ये लीजिए, तो वैल्यू आ जाएगी आपकी x bar equal to seventy five point five plus, इसको मैं डिवाइड कर दूं तो कितना आएगा जीरो पॉइंट फोर, तो ये वैल्यू आ जाएगी एक्स बार की मैं ऐड करूं तो सेवेंटी फाइव पॉइंट नाइन, ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। कौन से मेथड का यूज किया मैंने, एज्यूम मीन मेथड का यूज करके ये वैल्यू फाइंड आउट कर ली, ठीक है। ऐसे आपको क्वेश्चन करना है, मेथड नहीं गिवन है तो आपकी मर्जी है, कोई से अप्लाई कर सकते हो। Next question, retail market fruit vendor were the selling mango kept in the packing box. These boxes contain varying number of mangoes. The following was the distribution mangoes according the number of boxes. ठीक है, टेबल आपको गिवन है, टेबल मैंने ड्रॉ करके रखी है। Find the number of mangoes kept in the packing box. ठीक है, आपको मीन फाइंड आउट करना है पैकिंग बॉक्स की। Which method to finding the mean did you choose, आपकी मर्जी है जो मेथड आप यहाँ पे यूज करोगे। ठीक है, तो देखो सबसे पहले इस नंबर ऑफ मैंगोज वाले की टेबल को देखो, ये दोनों वैल्यू सेम नहीं है क्योंकि ये जो बावन है यहाँ पे बावन आना चाहिए, ये दोनों सेम नहीं है, तो ये कौन सी सीरीज हो गई, कंटिन्यूअस डाटा ना हो के डिसकंटिन्यूअस डाटा हो गई। तो सबसे पहले इस डिसकंटिन्यूअस डाटा को कंटिन्यूअस में चेंज करो। कंटिन्यूअस में चेंज करने के लिए इन दोनों में जो डिफरेंस है वो कितना है, वन। वन को मैं टू से डिवाइड कर दूं तो वैल्यू कितनी आ गई, जीरो पॉइंट फाइव। इस जीरो पॉइंट फाइव को तो इसमें से तो माइनस करना है, इसमें से माइनस करूंगा जीरो पॉइंट फाइव तो फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव आ गया। ठीक है, मैं यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। ठीक है, आपको ये जो बॉक्स है यहाँ पे बनाना है लास्ट में, यहाँ पे, ठीक है ना, इसके जस्ट आगे। मैं ऑलरेडी यहाँ पे क्यों बना रहा हूँ क्योंकि अपने पास स्पेस नहीं रहेगा आगे। फिर इसमें आपको ऐड करना है, ये लीजिए। अब इन दोनों को ऐड करो, इन दोनों की एडिंग की वैल्यू के इक्वल ही आएगा, ध्यान रखना। फिर इसमें आप तिरेपन में से माइनस कर दो तो ये बावन पॉइंट पाँच, तो देखो ये जो वैल्यू है ये सेम आ जाएगी। इसमें ऐड कर दो तो ये पचपन पॉइंट पाँच और ये आ जाएगा पचपन पॉइंट पाँच, और इसमें से आप ऐड कर दो तो अट्ठावन पॉइंट पाँच आ जाएगा। इसमें से माइनस करोगे तो ये वैल्यू आ जाएगी अट्ठावन पॉइंट पाँच और इसमें से आप ऐड कर दीजिए तो इकसठ पॉइंट पाँच, इसमें आप माइनस कर दो तो ये आ जाएगा इकसठ पॉइंट पाँच और ये आ जाएगा चौंसठ पॉइंट पाँच। अब देखो दोनों आपकी जो वैल्यू है ये सेम आ गई और ये सेम आ गई, तो ये कौन सी सीरीज हो गई आपकी, डिसकंटिन्यूअस सीरीज हो जाएगी। अब मैं इसका मीन फाइंड आउट कर लूंगा। ये तो एफ की वैल्यू है, तो अब इन दोनों का क्लास मार्क्स क्या होगा, तो क्लास मार्क्स कैसे निकालेंगे, इन दोनों को ऐड करो, इन दोनों को मैं ऐड करूं तो ये एक सौ दो आ गया, ऐड करते कितना आ गया एक सौ दो आ गया। एक सौ दो को मैं टू से डिवाइड करूं तो वैल्यू कितनी आ गई, इक्यावन आ गई। फिर इन दोनों को मैं ऐड करूं या फिर इन दोनों को मैं जो डिफरेंस है वही लिख दूं यहाँ पे, ठीक है, डायरेक्ट आ जाएगा। इन दोनों को मैं ऐड करूं तो ये वैल्यू आ जाएगी देखो आपकी बावन और ये छप्पन कितनी आ गई आठ एक ज़ीरो, टू से डिवाइड कर दो तो फाइव और फोर फिफ्टी थ्री, ठीक है ना। इन दोनों में अंतर आपका जो डिफरेंस है वो कितना आ रहा है, थ्री का आ रहा है, ठीक है ना। तो थ्री ऐड करते जाओ, ठीक है ना। इसमें भी थ्री का है, इसमें भी थ्री, इनका सब में थ्री थ्री है। तो ये जो नेक्स्ट वैल्यू आ जाएगी आपकी कितनी, फिफ्टी सेवन। फिर इसमें आप थ्री ऐड कर दो तो ये आ जाएगा सिक्सटी, इसमें ऐड कर दो तो ये वैल्यू आ जाएगी आपकी सिक्सटी थ्री। देखो इन दोनों को आप ऐड करोगे तो जीरो और ये आपका फाइव और एक सिक्स और ये वैल्यू आ जाएगी वन ट्वेल्व, तो ये सिक्स और ये थ्री, ठीक है ना, आ जाएगा। अब आप डायरेक्ट एफ से एक्स को मल्टीप्लाई कर दो, नहीं करो ये आप जरूर लिख के आना ये यहाँ पे, ठीक है ना, मैं लिख रहा हूं यहाँ पे साइड में, इस वैल्यू को मेंशन करनी है आपको। अब आप डायरेक्ट डायरेक्ट मेथड यूज कर सकते हो, एज्यूम मीन मेथड यूज कर सकते हो, स्टेप डेरिवेशन मेथड यूज कर सकते हो। तो सबसे पहले तो मैं लेट करके ए मान लेता हूं, एज्यूम मेथड अप्लाई करता हूं, क्योंकि इन दोनों को वैल्यू को मल्टीप्लाई आप करोगे तो एक लार्जेस्ट वैल्यू आएगी, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करोगे फिर ऐड करोगे बहुत बड़ा प्रोसेस हो जाएगा, इससे बेटर आप एज्यूम मीन कर दो। तो एज्यूम मीन में ये बीच वाली वैल्यू एज्यूम कर लेता हूँ, कितनी वैल्यू होगी फिफ्टी सेवन। अब फिफ्टी सेवन यहाँ पे पुट कर दो, Fifty seven point six fifty seven है, ठीक है। Fifty one minus fifty seven कितना आपका, माइनस का सिक्स, इसमें से आप माइनस करोगे तो माइनस थ्री, ये जीरो हो जाएगा। इसमें आप सिक्सटी माइनस करोगे तो प्लस थ्री, और इसमें से आपका प्लस सिक्स आ जाएगा। ये लीजिए, ठीक है। अभी भी बड़ा लग रहा होगा आपको, तो थ्री से डिवाइड कर दो। क्यों क्यों कर रहा हूं मैं, यहाँ पे जो h की वैल्यू है ना वो इन दोनों का डिफरेंस, इनका डिफरेंस ले लो या फिर इनका डिफरेंस ले लो, ठीक है ना। इन दोनों का जो डिफरेंस आएगा वो h कितना आएगा, थ्री आ जाएगा। क्या कर दूं मैं, थ्री से डिवाइड कर दूं, तो आपको जो u की वैल्यू आएगी वो d upon में h आएगा, d upon में h। d की वैल्यू ये, इसको मैं थ्री से डिवाइड करूंगा, यानी क्या आएगा, u की वैल्यू d upon में थ्री आएगा। इसको थ्री से डिवाइड करो, इसको डिवाइड करो माइनस वन, ये जीरो, ये वन और ये आपका टू आ जाएगा। फिर जो लास्ट वैल्यू आएगी वो उसको f से मल्टीप्लाई कर दो, और f से मल्टीप्लाई करके आपको लिखना है। देखो f era, इसको मैं इससे मल्टीप्लाई करूं तो माइनस का थर्टी, वन टेन को इससे मल्टीप्लाई करो तो माइनस का वन टेन, इसको इसके साथ इसके साथ आप जीरो के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो, वन फिफ्टीन को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो वन फिफ्टीन, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो ये वैल्यू आपकी ये आ जाएगी। इनको मैं ऐड कर दूंगा तो एफ यू, इनकी वैल्यू देखो, इनको ऐड करो कितनी वैल्यू आ गई, माइनस का वन फोर्टी, और इनको आप ऐड करो तो प्लस का आ जाएगा, कितना आएगा, वन सिक्सटी फाइव आ जाएगा। इसमें से इसको माइनस कर दो तो वैल्यू आपकी देखो कितनी आएगी, फाइव टू, कितनी आ गई, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ठीक है। कितनी वैल्यू आ गई आपकी, ट्वेंटी फाइव, ये वैल्यू आ जाएगी। और इनको मैं ऐड करूं तो वैल्यू देखो, ये फाइव, ये फाइव, ये फाइव और ये फाइव, कितने फाइव हो गई, फोर, तो फोर फाइव यानी twenty, zero, two three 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 six six seven eight और एट और वन टू टेन, फिर वन टू थ्री और आपका वन फोर, फोर हंड्रेड हो गया, ठीक है। दोबारा देख लीजिए, ये वन ये हो गया, ठीक है, ये टू थ्री सिक्स और ये एट और एट और टू टेन और ये हो गया, ठीक है, ये इतना ही आएगा। अब मुझे मीन फाइंड आउट करना है, तो x bar equal to method कौन सा, स्टेप डेविएशन। इस स्टेप डेविएशन के अंदर मैंने माइनस क्या किया, एक को किया, प्लस लास्ट वाली वैल्यू क्या है, सिग्मा एफ यू अपॉन में सिग्मा एफ इंटू, डिवाइड किसे कर रहे हो, थ्री से कर रहे हो, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो, तो एच था, एच से मल्टीप्लाई कर दिया, सारी वैल्यू पुट कर दीजिए। तो एक्स बार की वैल्यू, ए की वैल्यू कितनी है, फिफ्टी सेवन प्लस इसकी वैल्यू कितनी है ट्वेंटी फाइव अपॉन में फोर हंड्रेड इंटू में कितना एच, एच की वैल्यू कितनी है आपकी थ्री आ जाएगी। ठीक है, इसको मैं इससे कैंसिल आउट करूं तो वैल्यू देखो कितनी आएगी वन, ठीक है वन तो आ गया और फिर डेढ़ सौ सिक्स ये आ जाएगा। ठीक है, अब कट नहीं रहा है तो कट नहीं रहा है तो मैं इसको लिख सकता हूं fifty seven plus three upon में सिक्सटीन, इस सिक्सटीन से मैं डिवाइड कर देता हूं, थ्री को सिक्सटीन से डिवाइड करूं तो जो वैल्यू आएगी वो आ जाएगी आपकी कितनी fifty seven plus zero point one eight five ये आ जाएगी। और इन दोनों को ऐड करूं तो fifty seven point one eight seven five standard value जो आपका आंसर गिवन है वो आ जाएगा। ये देखो ये वन है, ये वन, ये एट है, उसके बाद सेवन है, तो फाइव से बड़ी है तो इधर ऐड कर दीजिए, तो ये आपका मीन आ जाएगा। तो नंबर ऑफ मैंगोज का मीन कितना आ गया आपका, ये ये नंबर ऑफ मैंगोज का मीन आ जाएगा। ऐसे अपन क्वेश्चन नंबर फाइव कर लेंगे। ठीक है, इसमें ये ध्यान में रखना डिसकंटिन्यूअस सीरीज थी, मैंने कंटिन्यूअस यानी डिसकंटिन्यूअस सीरीज बोल दो या डाटा बोल दो एक ही बात है। तो डिसकंटिन्यूअस को मैंने कंटिन्यूअस डाटा के अंदर कन्वर्ट किया, कैसे किया है, इसके अकॉर्डिंग किया, इसमें से माइनस किया, इसमें प्लस कर दो, इन दो को ऐड करोगे तो इनकी वैल्यू इक्वल आ जाएगी। ठीक है, तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर फाइव। अब आप वीडियो को पॉज करके इसको नोट डाउन कीजिए। चलते हैं इसके next question, question number six पे। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में टेबल आपको गिवन थी, मैंने ड्रॉ करके रखा हुआ है। The table below show the daily expenditure on the food twenty five household. ठीक है ना, तो नंबर ऑफ हाउस होल्ड कितने हैं टोटल ट्वेंटी फाइव है, तो ये तो लीजिए सिग्मा एफ की वैल्यू। उसके बाद में मैं बात करूं, नीचे आपको टेबल गिवन है, टेबल मैंने ड्रॉ करके रखी हुई है। नीचे आपको फाइंड आउट करना है find the mean daily expenditure on the food by a suitable method, यानी सुटेबल मेथड का यूज करके आपको मीन फाइंड आउट करना है। तो देखो आपकी जो कंटिन्यू आपकी जो सीरीज है वो कौन सी है, जो डाटा गिवन आपको कंटिन्यूअस है। क्यों कंटिन्यूअस है, ये दोनों वैल्यू सेम आ रही है इसलिए ये कंटिन्यूअस है, है ना। कंटिन्यूअस का मतलब कोई लगातार कोई चीज आ रही है। जस्ट फिफ्टी वन फिफ्टी के बाद वन फिफ्टी आ रहा है, टू हंड्रेड के बाद टू हंड्रेड, तो ये आपकी कंटिन्यूअस डाटा हो गई। तो आपको डिसकंटिन्यूअस नहीं गिवन है, कंटिन्यूअस में चेंज नहीं करना, एक स्टेप नहीं गिवन है। ये आपकी एफ वैल्यू है। अब मुझे क्या करना है कि इस इंटरवल को क्लास मार्क्स के अंदर चेंज कर दो, इन दोनों को ऐड कर दीजिए, ढाई सौ ढाई सौ का आधा कर दो, कितना हो गया वन ट्वेंटी फाइव। इन दोनों को ऐड करोगे तो इन दोनों का ऐड करोगे तो थ्री फिफ्टी और थ्री फिफ्टी का हाफ कर दो कितना, वन सेवेंटी फाइव। तो देखो इनमें आप ऐड करोगे तो फिफ्टी फिफ्टी का डिफरेंस आ रहा है, इसमें आप ऐड कर दो तो टू ट्वेंटी फाइव, इनको आप ऐड करके आओगे तो टू सेवेंटी फाइव आएगा, ठीक है ना। ये आपका फाइव फिफ्टी, फाइव फिफ्टी, ठीक है, ये आ जाएगा। फिर इनमें जो वैल्यू आएगी वो कितनी, थ्री ट्वेंटी फाइव, ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। अब देखो आप इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करके आप मीन फाइंड आउट कर सकते हो डायरेक्ट मेथड से, लेकिन कैलकुलेशन थोड़ी बड़ी हो जाएगी। तो एज्यूम मीन अप्लाई करो। एज्यूम मीन के लिए लेट ए इक्वल टू बीच वाली वैल्यू ले लेता हूं, ये लीजिए, ठीक है। तो ये आ जाएगी डी की वैल्यू। डी की वैल्यू क्या आएगी, x minus ए, ए की वैल्यू कितनी है टू टू फाइव, ये वैल्यू आ जाएगी। इसमें से ये आप माइनस करोगे तो माइनस का वन हंड्रेड, कितना आएगा, माइनस का वन हंड्रेड। इसमें से आप माइनस करोगे तो ये आ जाएगा माइनस का फिफ्टी, इसमें से इसको माइनस करोगे जीरो, इसमें से इसको माइनस करोगे तो फिफ्टी, और इसमें से इसको आप माइनस करोगे तो वैल्यू कितनी आ गई हंड्रेड, ठीक है। और भी सोल्व कर सकते हो। देखो एच की वैल्यू कितनी आएगी, इन दोनों का डिफरेंस फिफ्टी है ना, difference between the upper limit minus lower limit, ये तो करते हैं, तो ये एच की वैल्यू आ गई। तो इसके स्टेप डेरिवेशन देखो, एज्यूम मीन तक तो यहां तक करना है, डायरेक्ट आप इसका और इसका मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब मैं स्टेप डेरिवेशन क्यों, क्योंकि इससे नॉर्मल भी और बन जा रहा है। तो u की वैल्यू, u की वैल्यू क्या होगी, d upon में h, h कितना आपका फिफ्टी, ये लीजिए, है ना, h equal to कितना है फिफ्टी है। फिफ्टी को डिवाइड कर दो, फिफ्टी से डिवाइड करेंगे तो माइनस टू, इसको डिवाइड करेंगे तो माइनस वन, इसको जीरो, इसको वन और ये टू, ये देखो और नॉर्मल बन गया। अब देखो इस फोर को इससे मल्टीप्लाई करवा दो, ये कौन सी स्टेप, एफ यू वाली। टू को इससे मल्टीप्लाई करवाएंगे माइनस एट, वन को इससे मल्टीप्लाई करेंगे माइनस फाइव, जीरो को इससे करवाएंगे तो जीरो, वन को टू से करवाएंगे तो टू, और इसको इससे कराएंगे तो फोर, ये वैल्यू आ जाएगी। अब इनको मैं ऐड कर देता हूं, ये वैल्यू किसकी आएगी, सिग्मा एफ यू। तो देखो इनको ऐड करूं तो ये वैल्यू माइनस का थ्री, और इनको मैं ऐड करूं तो ये वैल्यू आपकी प्लस का सिक्स, माइनस थर्टीन में से सिक्स जाएगा तो माइनस का सेवन, कितनी वैल्यू आ गई, माइनस का सेवन। अब देखो अब अपन इसको कर लेते हैं, मीन निकालना है ना, तो mean x bar equal to assume mean किया है तो ए आ गया, ए को मैंने माइनस किया तो ए प्लस कर देंगे। स्टेप डेविएशन का मेथड था आगे यूज किया मैंने, तो एफ यू अपॉन में सिग्मा एफ डिवाइड किससे कर रहे हैं, एच से कर रहे हैं, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो एक्स बार की वैल्यू देखो यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी है two twenty five plus sigma की वैल्यू, you की वैल्यू कितनी है माइनस सेवन, सिग्मा एफ की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी फाइव इंटू एच की वैल्यू कितनी है फिफ्टी। इसको मैं इससे कैंसिल आउट करूं तो ये वैल्यू टू, टू को माइनस सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू ट्वेंटी फाइव माइनस का फोर्टीन माइनस करेंगे तो टू कितना आएगा देखो वन इलेवन। ये आपके मीन की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में मीन कितना आ गया टू इलेवन, ठीक है ना। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब आप वीडियो को पॉज करके इसको नोट डाउन कीजिए और चलते हैं इसके next question, question number seventh पे। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर टेबल आपको गिवन थी, to find out the concentration of the S O two in air, यानी एस ओ टू की सांद्रता आपको गिवन है in part per million that is P P M, ठीक है ना। तो यहाँ पे पीपीएम गिवन आपको, यानी पार्ट पर मिलियन गिवन आपको। The data of collected for the thirty localities in the certain city and the represented below, ठीक है ना। ये जो सिग्मा एफ की वैल्यू है वो डाटा फ्रिक्वेंसी कितनी है आपकी थर्टी है, तो इसका सम कितना आ जाएगा थर्टी आ जाएगा, ठीक है। ये आपको कॉन्सेंट्रेशन दे दिया है कि एस ओ टू की सांद्रता दे दी, इंटरवल में दे दिया, तो क्लास मार्क्स फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। और नीचे आपको गिवन है find the mean concentration of S O two in the air, यानी आपको मीन फाइंड आउट करना है इन एस ओ टू की, ठीक है। तो देखो मीन फाइंड आउट करेंगे तो इंटरवल दिया हुआ, तो सबसे पहले क्लास मार्क्स, इन दोनों को ऐड करो, इन दोनों को मैं ऐड कर दूं तो जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी zero point zero four, two से डिवाइड करूंगा तो जीरो पॉइंट जीरो टू आ जाएगा। इनको ऐड करके मैं टू से डिवाइड करूं तो वैल्यू कितनी आएगी जीरो पॉइंट जीरो सिक्स। देखो इनमें अंतर कितना जीरो पॉइंट जीरो फोर है, तो इसमें भी आप ऐड कर दो तो जीरो पॉइंट टेन, यहां से देख लीजिए ये जीरो पॉइंट ट्वेंटी हो गया, डिवाइड करते ही आ जाएगा, ठीक है। फिर वापिस जीरो पॉइंट आपका आ जाएगा फोर ऐड करने तो ये फोर्टीन, ठीक है ना, ये आ रहा ना, ये आ रहा, ठीक है। फिर ये जीरो पॉइंट आपका एटीन, ये जीरो पॉइंट आपका ट्वेंटी टू, ठीक है ना, जीरो पॉइंट टू टू है, ओनली लिखने में बोल रहा हूं मैं। ये वैल्यू आपकी यहां से आ जाएगी, ठीक है। अब देखो, अब इसको और इसको मल्टीप्लाई करके फिर ऐड करोगे फिर जोड़ आएगा, ठीक है। कैलकुलेट करना थोड़ा सा लंबा प्रोसेस चला जाएगा, तो इससे अच्छा आप एक एज्यूम मीन मान लेता हूं मैं, इस वैल्यू को मैं एज्यूम मीन ले लेता हूं, इस वाली वैल्यू को। तो let ए ए कितना है zero point one zero. D निकाल दीजिए, तो डी की value x minus zero point one zero, इसको मैं माइनस करता जाऊंगा, इसमें से माइनस करूंगा तो minus zero point eight, zero point zero eight, ठीक है, ये आ रहा है ना, ये आ रहा है, ठीक है ना। मल्टीप्लाई कर तो थोड़ा ठीक रहेगा, पॉइंट तो आ ही रहा है ना, ठीक है, पॉइंट तो आ ही रहा है, मल्टीप्लाई कर देता हूं। देखो सीधा ही क्या निकाल दूं, सीधा ही एफ एक्स निकाल देता हूं। इसको और इसको मल्टीप्लाई करो तो जीरो पॉइंट, इन दोनों का मल्टीप्लाई ये लीजिए, फिर इनको और इनको मल्टीप्लाई करो तो जीरो पॉइंट फिफ्टी फोर, इसको और इसको मल्टीप्लाई करो तो जीरो पॉइंट नाइन जीरो, इसको और इसको मल्टीप्लाई करो तो जीरो पॉइंट ट्वेंटी एट, इसको और इसको मल्टीप्लाई करो तो जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट आपका कितना आएगा देखो नाइन्टी टू, सेवेंटी टू, अठारह चौक बहत्तर ही होते हैं ना, बहत्तर। ये लीजिए, इसको और इसको ऐड करो जीरो पॉइंट फोर फोर, ये वैल्यू आ जाएगी आपकी। अब इनको ऐड कर दूं, इनको मैं ऐड करूं तो वैल्यू देखो कितनी आ रही है, ये टेन, ये टेन और ये फोर, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का टू, कैरी कितना टू। अब आगे देखो ये सिक्स, सिक्स और नाइन फिफ्टीन, और फिफ्टीन और टू सेवनटीन, सेवनटीन और seven twenty four, twenty four और फोर कितना ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट और टू कितना थर्टी, थर्टी का जीरो, इधर कुछ नहीं है तो ये पॉइंट ये आ जाएगा, ठीक है। अब वैल्यू आपकी ये है। अब देखो मुझे क्या निकालना है, मीन फाइंड आउट करना है, तो कितना आएगा, डायरेक्ट मेथड यूज कर रहा हूं तो सिग्मा एफ एक्स अपॉन में सिग्मा एफ इक्वल टू कितना थ्री पॉइंट जीरो फोर अपॉन में थर्टी। अब इसको मैं डायरेक्ट डिवाइड कर देता हूं, आप डिवाइड कर लेना इसको, थ्री पॉइंट जीरो फोर को डिवाइड करना है थर्टी से, तो जो वैल्यू आएगी वो आएगी आपकी कितनी, zero point one zero one, ठीक है। ये वैल्यू अज्यूम ही नहीं किया ना मैंने, ठीक है, ये वैल्यू आपकी यहां से आ जाएगी, ठीक है। आंसर मैं एक बार चेक कर लेता हूं इसका भी। क्वेश्चन नंबर आपका है seven, zero point nine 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 ये आ रहा है भाई, ठीक है, तो ये तो सही नहीं होगा, चेक करते हैं दोबारा। ये वैल्यू आपकी four nine nine two four two आ रहा है, ठीक है, वैल्यू सही है आपकी। और इनका डिफरेंस भी देख लेते हैं एक बार, इनका डिफरेंस ये हो गया, फिर ये हो गया, ये हो गया, फिर फोर और ये, ठीक है डिफरेंस भी, इसका और इसका मल्टीप्लाई ये एट है ना, जीरो पॉइंट एट, फिर ये है आपका नाइन और इन दोनों का अट्ठाईस और अठारह चौक बहत्तर, ये चौवालीस, ठीक है ये बात भी। अब दोबारा देख लेता हूं मैं एक बार, तो देखो eight eight sixteen twenty four twenty four और टू ट्वेंटी सिक्स, कैरी कितना टू, ये आपका fourteen fourteen two sixteen sixteen four twenty twenty seven twenty seven और टू नाइनटीन पॉइंट टू, ये वैल्यू आएगी, ठीक है ना। यहाँ पे थोड़ा कैलकुलेशन देख लेना भैया, टू पॉइंट नाइन सिक्स। अब इसको मैं डिवाइड कर लेता हूँ, टू पॉइंट नाइन सिक्स को डिवाइड करना है थर्टी से, तो जो वैल्यू आएगी वो आ जाएगी ये, कितनी वैल्यू आएगी zero point zero nine eight six six six, ऐसे चलते जाएगी, ठीक है ना। इसी को लिख सकता हूं मैं जीरो पॉइंट जीरो नाइन, इनको हटाऊं तो इधर फाइव से बड़ी है वैल्यू ये सिक्स, तो इधर ऐड हो जाएगा, तो ये वैल्यू आपकी पीपी के अंदर आ जाएगी, पीपीएम के अंदर, ठीक है, पार्ट पर मिलियन के अंदर। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सेवन। अब आप वीडियो को पॉज करके इसको नोट डाउन कीजिए। चलते हैं इसके next question, question number eight पर। देखिए क्वेश्चन नंबर एट, टेबल आपको गिवन थी, ड्रॉ कर दिए मैंने पहले ही। तो क्वेश्चन नंबर एट में एक class teacher has the following absentees record for the forty student of a class. तो नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने, फोर्टी, ठीक है। Class for the whole term, find the mean number of day number of days a student was absent. आपको मीन फाइंड आउट करना है नंबर ऑफ डेज के अंदर, ठीक है, कि स्टूडेंट कितने दिन तक एब्सेंट रहे हैं। तो sigma F number of student कितने टोटल फोर्टी, तो ये तो फोर्टी आ गया, ठीक है ना। तो मीन फाइंड आउट करने के लिए आपको एक्स की वैल्यू चाहिए, क्लास मार्क्स चाहिए, तो इसका क्लास मार्क्स देखो कितना, एड करके टू से डिवाइड कर दीजिए, थ्री आ जाएगा। इसको मैं टू से डिवाइड, देखो इन दोनों में डिफरेंस कितना सिक्स है, इन दोनों में कितना फोर, इन दोनों में फोर, यहाँ पे वापिस सिक्स, यहाँ पे एट, यहाँ पे टेन और यहाँ पे एट। तो कॉमन डिफरेंस नहीं है तो आप ऐड कर, मत करना, ठीक है ना, वरना गलत हो जाएगा। इन दोनों का ऐड करके मैं टू से डिवाइड करूंगा तो कितना एट, इन दोनों को कितना ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर से टू को डिवाइड करूंगा तो ट्वेल्व। ये देखो थर्टी फोर और थर्टी फोर आ गया तो टू से डिवाइड करते ही थर्टी फोर का आधा सेवनटीन, और ये कितना फोर्टी एट, फोर्टी एट का आधा ट्वेंटी फोर, और ये कितना आपका या इनकी बीच की वैल्यू देखो, बीच की जस्ट एकदम बीच की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थर्टी फोर, एट ही कर दो, ये कितना सिक्स और ये फाइव और सिक्स, थर्टी थ्री। इनके बीच की वैल्यू की बात करूं तो थर्टी फोर्टी यानी फोर्टी नाइन, ठीक है ना, ऐड करके देख लो तो ये आ जाएगा सेवेंटी एट, तो ये आपका थ्री और ये नाइन, कितना थर्टी नाइन, ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो एफ एक्स निकाल दो डायरेक्ट ही आप, ये लीजिए एफ एक्स, ठीक है ना, माइनस करो तो माइनस कर दो, इस वैल्यू को ले लो आप, आ जाएगा वैसे भी, ठीक है ना, लेकिन आप डायरेक्ट ही कर दो ना। इसको और इसको मल्टीप्लाई करूं तो थर्टी थ्री, इसको और इसको मल्टीप्लाई करूं तो एट्टी, बारह को सात से करेंगे तो बारह से चौरासी, सत्रह को मैं चार से करूंगा तो सत्रह चार कितने होते हैं, सत्रह चौक अड़सठ, सत्रह चौक अड़सठ, चौबीस चौक छियानवे, तैतीस निन्यानवे और ये आपका थर्टी नाइन। इनको ऐड कर दो, डायरेक्ट मेथड यूज किया है मैंने तो ऐड कर दो। ऐड करूंगा तो देखो मैं कैलकुलेटर से कर दूं, कोई यहाँ पे मिस्टेक ना हो। Thirty three plus eighty plus eighty four plus sixty eight plus ninety six plus ninety nine plus thirty nine, इनको मैं ऐड करूं तो वैल्यू आएगी फोर नाइन नाइन, ये वैल्यू आ गई। मुझे फाइंड आउट करना है मीन को, तो x bar equal to sigma F x upon में sigma F, sigma F x की वैल्यू कितनी four nine nine, four divide कर दो फोर्टी से, तो जो वैल्यू आएगी वो आ जाएगी आपकी डिवाइडेड बाई फोर्टी, तो वैल्यू आएगी आपकी कितनी यहाँ पे twelve four seven, twelve point four seven five. इसी को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना चाहूँ तो ये वन इधर ऐड होगा तो फोर एट ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है ना। ये तो पता होगा पॉइंट के बाद में फाइव या फाइव से बड़ी वैल्यू है तो एक इधर जुड़ जाता है, ठीक है ना। तो ये आपका आंसर आ जाएगा। ये था आपका क्वेश्चन नंबर एट। अब इसको आप नोट डाउन कीजिए, चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन के बारे में, क्वेश्चन नंबर नाइन में फिगर आप यानी टेबल आपको गिवन था, केवल ड्रॉ करके रख दिया मैंने, ठीक है। तो following table give a literacy rate in the percentage, percentage के अंदर आपको लिटरेसी रेट गिवन है ऑफ थर्टी फाइव सिटीज। तो टोटल सिटीज कितनी है आपकी थर्टी फाइव है, चलिए ये ठीक है। Find the mean of literacy rate, आपको मीन फाइंड आउट करना है लिटरेसी रेट का। ये वैल्यू आपकी फोर्टी फाइव से फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव से सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव से सेवेंटी फाइव और सेवेंटी से एटी फाइव, एटी फाइव से नाइन्टी फाइव, नाइन्टी फाइव और फिर ये थ्री, टेन, इलेवन, एट और थ्री, ये मीन फाइंड आउट करना है। तो मीन के लिए क्लास मार्क्स आपको चाहिए। क्लास मार्क्स कैसे निकालेंगे, इन दोनों को ऐड करके टू से डिवाइड कर दूं, हंड्रेड को मैं टू से डिवाइड करूं फिफ्टी, इन दोनों को ऐड करके टू से डिवाइड कर दूं तो ये आपका वन ट्वेंटी और वन ट्वेंटी का ये, तो टेन फिर वापिस ऐड करो सेवेंटी, एट्टी और ये नाइन्टी, ये वैल्यू आपकी यहाँ से हो जाएगी। डायरेक्ट मैं एफ एक्स अप्लाई कर रहा हूँ, डायरेक्ट मेथड का यूज कर रहा हूँ, ठीक है। इससे आप नॉर्मल भी कर सकते हो, क्यों ये सेवेंटी से माइनस करते जाओ आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इन दोनों का मल्टीप्लाई वन फिफ्टी, इन दोनों का मल्टीप्लाई वन सिक्सटी, ठीक है, छह सौ, ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है ना। और इन दोनों का मल्टीप्लाई करूं तो ये आ जाएगा सेवन सेवन जीरो, ये एन तीन चौसठ और नौ तीन सत्ताईस, दो सौ सत्तर, ये आ जाएगा। इनको ऐड कर दीजिए, इनको मैं ऐड करूं तो वैल्यू देखो ये तो जीरो आ गया, ये लीजिए सात सात चौदह, चौदह चार अठारह, अठारह पांच तेईस, कैरी कितना टू, ये आपका आठ या फिर छह छह बारह, बारह और आठ, बारह और आठ बीस, बीस और दो बाईस, बाईस और दो चौबीस, ये वैल्यू आ जाएगी। मीन फाइंड आउट करना है तो sigma bar equal to direct method use किया मैंने, तो एफ एक्स अपॉन में सिग्मा एफ, एफ एक्स की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी फोर थर्टी अपॉन में थर्टी फाइव, ये वैल्यू आपकी आ रही है। डिवाइड कर देता हूं तो ट्वेंटी फोर थर्टी को मैं डिवाइड करूं थर्टी फाइव से तो जो वैल्यू आएगी वो आ जाएगी ninety nine sixty nine point four two eight, ऐसे ये चलती जाएगी, ठीक है ना। तो आपको स्टैंडर्ड वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो सिक्सटी नाइन पॉइंट फोर, इधर वन ऐड कर दो तो ये थ्री, ये आपकी लिटरेसी रेट के क्या आ जाएगा, मीन आ जाएगा, ठीक है। आप इसको एज्यूम मीन भी कर सकते हो, एज्यूम मीन ये कर लीजिए, ठीक है ना। और ये करके आप डी की वैल्यू x minus seventy करके माइनस करते जाओ, थोड़ी नॉर्मल वैल्यू आ जाएगी। फिर आप टेन से डिवाइड करोगे तो और नॉर्मल वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी, लेकिन डायरेक्ट भी सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगा। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर नाइन। इस क्वेश्चन के साथ आपकी एक्सरसाइज फोर्टीन पॉइंट वन कंप्लीट है। नेक्स्ट एक्सरसाइज अपन नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही, thank you.